नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका स्पेशल लिविंग ब्लॉग में। मैं हूं आपके दोस्त पूजा, स्वागत करती हूँ आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे आप सब, उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं यहाँ पर ठीक हूँ। आज सुबह से है ना पेट में थोड़ा दर्द हो रहा था और इसी वजह से ना कुछ भी काम नहीं कर पाए, सारे दिन बहुत ही मुश्किल से गया। और अभी आपका आवाज़ आ रही है क्या? बहुत तेज़ी से मतलब बिजली कड़क रही है हमारे यहाँ पे ना, रोज़ाना थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत बरसात होती जा रही है, पता नहीं मतलब क्या प्रॉब्लम है। बहुत ही बुरा लगता है हर रोज़ बरसात, अच्छा नहीं लगता। मतलब महीने में पंद्रह दिन में एक दिन तो अच्छा भी लगता है, लेकिन ये रोज़ रोज़ का जो है ना थोड़ा अजीब सा लगता है। चलिए दिखा देती हूँ आपको। आप देख पा रहे होंगे, देखिए छाटे आ रही है और छोटू यही खड़ा रहता है, पानी पकड़ने की कोशिश कर रहा है। क्या कर रहा है? मिल गया उसे हाथ में पानी। <laughs> क्या कर ले हो? देखिए, और मैं यहाँ पे गई थी दूध लेने के लिए, तो देखिए दूध आज एक किलो मिला है। यहाँ पे जल्दी ख़त्म हो गया, बरसात की वजह से दूध मिला नहीं है, ठीक है। और आधी किलो मूंग दाल लेके आई हूँ, क्योंकि इनकी खिचड़ी के लिए जो दाल है ना वो ख़त्म हो गई है और इस बार अभी तक मम्मी आई नहीं है इस वजह से। और आधी किलो सूजी, जिस दिन खाना नहीं बन पाता है यानी रोटी नहीं बन पाती है ना, उस दिन सूजी बना लेती हूँ, तो इसलिए सूजी तो चाहिए होता है। और आज है ना बहुत बड़ी नुकसान हो गई है, पर पता नहीं इसको कैसे क्या करूँगी। बच्चों की जो निप्पल है ना, ये चूहा काट खाया है, देख सकते हैं चूहे ने मतलब इस तरह से ये खा लिया है कि इसका बच्चे इसमें पी नहीं पाएंगे दूध, पूरा मतलब काट खाया है। मेरे पास एक्स्ट्रा निप्पल भी नहीं है। और एक चीज़ दिखाती हूँ आपको, देखिए आज मैंने ना ये सहजने के फली के जो पत्ते होते हैं ना वो लेके आई हूँ। इसे मोरिंगा भी बोलते हैं ना, शायद मोरिंगा भी बोलते हैं, और बाकी सहजने का फली तो हम बोलते हैं। तो देख सकते हैं आज इसी के पत्ते को छाट के इसी के सब्जी बनाने वाली हूँ। तो देखिए बिल्कुल ही कच्चे कच्चे पत्ते हैं, अभी अभी निकली है, बहुत ही बढ़िया पत्ता है, देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी आपको दिखाया बाहर तो हो रही है बारिश, लेकिन अंदर कपड़े इतने ज़्यादा इकट्ठे हो गए ना तीन चार दिन के, तो उनको तो धोना पड़ेगा। और फाइनली मैंने यहाँ पर धोकर मतलब कंप्लीट कर लिया है और उन कपड़ों की बाल्टी को वॉश बेसिन के अंदर रख दिया है। उसी में से मतलब ले रही हूँ और निचोड़ रही हूँ और सुखा रही हूँ। और सुखाने के लिए मैंने यहाँ पे बाथरूम में मतलब वो टाक रखी है, रस्सी लगा रखी है, तो इसी में सुखाऊंगी। और ये सारे कपड़े ना रेगुलर की हैं, तो ये तो रोज़ाना होती रहती है, चाहे बरसात हो चाहे कुछ भी हो। बस ये बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो जाता है ना तो फिर सूखने में परेशानी होती है। तो आप देख सकते हैं ये सारे कपड़े जो है बच्चों की है, बस एक आधी कपड़ा जो है वो मेरा कल का धुपा हुआ था, तो वो मतलब ऐसे अधगीला कपड़ा है, तो मैंने उनको नीचे उतार दिया, उनको अंदर वाले रूम में सुखा दूंगी। दोस्तों ये सारे कपड़े सुखाने के बाद भी बहुत सारे कपड़े रह गए हैं, पर है ना, यहाँ पे जगह नहीं है। अब देखते हैं बाकी के कपड़े कहाँ सुखाए, देख सकते हैं। ये सोनू का पैंट है और ये छोटू का चड्डी है और भी दो चार कपड़े हैं। देखते हैं उनको कहाँ सुखाता है और घर में जगह भी नहीं है, कहीं भी सुखाएँगे ना, बिल्कुल एक गीले कपड़े हैं तो इसमें से पानी टपकते हैं। ये ऐसे कपड़े हैं, पर क्या करें, सुखाना तो पड़ेगा। देखते हैं कहाँ सुखाते हैं, क्योंकि ये तो हो गया फुल। बरसात के दिनों में ना कपड़े सुखाने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और मैं इन कपड़ों को वॉश बेसिन में निचोड़ रही हूँ, इसलिए खड़े खड़े निचोड़ रही हूँ, नहीं तो खड़े खड़े निचोड़ने से ना पूरे गीले हो जाते हैं, शरीर छींटे आते हैं। तो चलिए सारे कपड़ों को एक बार सुखा लेते हैं।
दोस्तों, सारे कपड़े को सुखाने के बाद में मैं यहाँ पे आ गई थी, ये जो सहजने के पत्ते हैं इनको छांटने के लिए, और ये सहजने के पत्ते ना काफ़ी सारे हैं। और यहाँ पे मैंने मिर्ची ले ली है, सैटरडे बाज़ार से है ना मैं लेके आई थी हरी मिर्ची, तो उनको छांट के रखने का मतलब टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो फिर उन्हीं को छांट रही हूँ। और मैं मिर्ची है ना दो तरह की लाती हूँ, एक तो कम तीखी वाली, तो उसका इस्तेमाल है ना बच्चों के खाने में या फिर जो कम तीखी की सब्ज़ी बनाती हूँ उसमें डालती हूँ, और एक मेरे लिए लाती हूँ जो बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी है। उन मिर्ची का इस्तेमाल सिर्फ मैं मेरे ही खानों में करती हूँ, खाने में करती हूँ, क्योंकि बच्चे उनका मतलब तीखापन तो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, तो उन मिर्ची को डंठल हटा कर रख रही हूँ। अगर डंठल समेत अपन रखते हैं थैली के अंदर तो वो ख़राब हो जाता है, तो मैं इन मिर्ची को छांट कर किसी डब्बे में भर के रखूँगी। इससे ना ये लंबे समय तक मतलब चलता है, पंद्रह दिन तक या बीस दिन तक चल जाता है। तो देखिए इस तरह से ना डंठल को अलग करके और सारे मिर्चियों को मैंने छांट लिया है और फाइनली इस डब्बे में रख दिया है। और डब्बे में देख सकते हैं थोड़ा सा हल्का सा मतलब बाहर से निकला हुआ है, इसमें से यानी कि ये टूटा हुआ है, हवा पास होती रहती है तो, लेकिन फिर भी इस डब्बे में ये ना पंद्रह बीस दिन तक मिर्ची रह जाती है।
और ये है कम तीखी वाली हरी मिर्च,
इसे भी छांट कर ही रखूँगी ताकि सब्जी बनाते वक्त भी आसानी हो। और फ्रिज में है ना बहुत ज़्यादा जगह फैल जाता है अगर सारे थैली थैली बंद करके रखते हैं तो, और छांट के रखेंगे तो सारी हरी मिर्ची एक जगह रहेगा और ज़रूरत पड़ने पर एक ही डब्बे में से निकाल लेंगे। और इनका भी डंठल अलग करके रखूँगी ना तो ये बहुत दिन तक जाएगा। और वैसे कम तीखी वाली मिर्ची है ना मुझे कम ही चाहिए होता है, तो इस वजह से वो लेके आई हूँ मैं दस रुपये का, और बाकी मेरा जो मिर्ची है उसे मैं लेके आई हूँ पाव भर। तो देख सकते हैं ये कितने लंबे होते हैं, लेकिन ये तीखे बिल्कुल नहीं होते हैं, इसे बच्चे आसानी से खा सकते हैं। तो इन्हें मैं इस डब्बे में स्टोर कर रही हूँ।
तो
दोस्तों फाइनली हरी मिर्चियों को मतलब स्टोर करने के बाद में यहाँ पे मैं सहजने की जो पत्ते हैं उनको तोड़ने की कोशिश कर रही हूँ। और यहाँ पे जो है बच्चे बहुत ही ज़्यादा मस्ती कर रहे थे, तो मैं उनको भी काम में लगा लिया कि आ जाओ भाई लोगों, आप लोग भी थोड़ा मदद कर दो। तो पत्ते हैं तो इसलिए बच्चे सब मतलब आसानी से कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं छोटू कितना मतलब उत्सुकता से काम कर रहा है, ऐसा लग रहा है सारा पत्ता यही तोड़ के मतलब वो कर देंगे। उसे बता रही हूँ कि एक एक करके पत्ता तोड़ो, लेकिन वो डंठल फंटल जो भी मिल रहा है
सब कुछ तोड़ रहा है और अच्छे से हंस रहा है मतलब वो बहुत ही ज़्यादा एंजॉय कर रहा है। इधर सोनू तो काम ही कर रहा है, वो बड़ा है, समझता है। तो देखिए छोटू भी काफ़ी ज़्यादा काम कर रहा है एक एक पत्ता तोड़ रहा है। तो फाइनली इन्हें करने में हमें बहुत ज़्यादा मतलब टाइम लगेगा।
तो दोस्तों यहाँ पे हमने सारे पत्तियों को छाट लिया है और सोनू को कह रही हूँ आप जाके कचरों को मतलब बाहर फेंक के आओ। तो बोल रही हूँ पहले जाके गेट खोलो उसके बाद में कचरा ले जाओ, नहीं तो गेट हाथ में लेके मतलब कचरा ले जाओगे और गेट खोलोगे नहीं तो कैसे करोगे। तो कचरा सोनू और छोटू फेंक रहा है बालकनी में, मतलब बालकनी में रख देंगे, सुबह उठ के मैं ही फेंकूँगी क्योंकि बरसात हो रही है। तो कचरा के बाल्टी जो है वो ऊपर रख रखी हूँ डंडे के ऊपर। तो आप देख सकते हैं ये पूरा छाट कर मैंने आधा तो रख दिया फ्रिज में और आधे पत्ती के मतलब सब्जी बनाऊंगी, इसलिए मैं इन्हें दोबारा छाट रही हूँ क्योंकि छोटू है ना जो बड़े बड़े डंठल बड़े बड़े पत्ते सब कुछ डाल दिए, उन्हें छाट कर अलग कर रही हूँ। तो इसमें भी मतलब हमें छाटने में ना सारे पत्तों को कम से कम एक घंटा लग गया था। और देख सकते हैं बच्चों को काम पे लगाने का मतलब ये नहीं है कि उन्हें परेशान करना, ये है कि वो जो बदमाशी करता है बस ये है थोड़ा सा शांति रहे। आप देख पा रहे होंगे छोटू मेरा मतलब कैसा करता है, काम तो करता नहीं, फैलाता ज़्यादा है। तो इसी तरह से मतलब उन्हें काम में बिज़ी करके दस मिनट या पंद्रह मिनट के लिए कर देती हूँ ताकि वो लोग बिज़ी रहेंगे तो मुझे थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा। नहीं तो देखिए छोटू <laughs> कचरा फेंकने की कोशिश कर रहा है सोनू के साथ में। नहीं तो ये जो मैं सब्जी मतलब छाट रही हूँ ना पत्तों को, छोटू मुट्ठी भर भर के कभी ले जा रहा था कभी उड़ा रहा था। तो ऐसे ही तो काम करना पड़ता है और हर माँ की यही आदत होती है, माँ की तो वैसे आदत बन जाती है बच्चे होने के बाद में से, चाहे उनको आए काम करना चाहे नहीं आए, वो हर काम को एडजस्ट करना सीख जाती है अपने आप में। तो फाइनली जो है मेरा ये पत्ता है ना छाट कर बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। अगर मैं इससे थोड़ा नहीं भी छाटूँ ना तो भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन फिर भी छाट रही हूँ कि छोटा बच्चे है ना, इसलिए देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से दोनों भाइयों ने मतलब छाट दिया है मुझे।
तो दोस्तों आज की वीडियो को ये एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।